जय हिंद दोस्तों। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पांच राज्यों के चुनावों की तारीखों का ऐलान करा, जिसमें पश्चिम बंगाल भी था। पश्चिम बंगाल की दो सौ चौरानवे सीटों पर आठ चरणों के अंदर वोट डाले जाएंगे। सत्ताईस मार्च को पहला चरण है और लास्ट चरण यानी आठवां जो चरण है वो उनतीस अप्रैल का है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बीस रैलियां चुन भारतीय जनता पार्टी ने बंगाल चुनाव में रखी है। यानी भारतीय जनता पार्टी बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है कि इस बार हमारी सरकार बननी चाहिए, टीएमसी की सरकार नहीं बननी चाहिए। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की पहली रैली थी बंगाल के अंदर। उस रैली में mithun chakraborty भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए और उन्होंने ज्वाइन की और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ उन्होंने स्टेज पर भी शामिल हुए और भाषण भी दिया। दोस्तों जैसे ही mithun chakraborty भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन करते हैं, शामिल होते हैं, तो सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ और उनके बारे में लोग बातें करने लगते हैं। कहने लगते हैं कि mithun chakraborty को तो बीजेपी में शामिल होना ही था, क्योंकि mithun chakraborty के बेटे और उनकी वाइफ यानी जो पत्नी है उनके ऊपर एक आरोप लगाया सत्रह अक्टूबर दो हज़ार बीस को एक महिला ने। उस महिला का कहना यह था कि mithun chakraborty के जो बेटे हैं उनके साथ मैं दो हज़ार पंद्रह से रिलेशनशिप में थी। उसके बाद mithun chakraborty के बेटे ने मेरे साथ गलत संबंध बनाया और ज़बरदस्ती करी और mithun chakraborty की जो पत्नी है उनके ऊपर वो महिला आरोप लगाती कि मेरे ऊपर मेरे ऊपर दबाव डाला और ज़बरदस्ती मुझे मतलब धमकी दी और ज़बरदस्ती मेरा अबॉर्शन कराया। तो इसी को देखते हुए mithun chakraborty bjp में शामिल हुए हैं, ये लोगों का मानना है। जैसे ही वो ज्वाइन करते हैं भारतीय जनता पार्टी को, ये सोशल मीडिया पर बातें लोग करने लगते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, भारतीय जनता पार्टी का और देश में एक माहौल बन गया है, अगर किसी के ऊपर कोई केस चल रहा है, कोई नेता है, किसी के ऊपर कोई रेड डल रही है, किसी के ऊपर कोई भ्रष्टाचार का आरोप है, किसी के ऊपर कोई घोटाले का आरोप है, तो वो बीजेपी में चला जाए तो वो बच जाएगा। ये देश के अंदर माहौल बन गया। और ऐसे बहुत से नेता हैं, कांग्रेस के हैं, टीएमसी के हैं, हर पार्टी के ऐसे नेता हैं, उनके ऊपर केस चलते हैं, दबाव डलता है। जैसे ही वो भारतीय जनता पार्टी में चले जाते हैं वैसे ही उनके ऊपर सब चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, कोई भी दबाव, सारे केस सब क्लोज कर दिए जाते हैं। तो क्या mithun chakraborty भी इसलिए ही शामिल हुए अपने बेटे और पत्नी को बचाने के लिए? क्या उनका भी यही राज है कि उनके बेटे के ऊपर महिला ने रेप का केस लगाया था और उनकी पत्नी के ऊपर अबॉर्शन का केस लगाया था? तो क्या यही सच्चाई है? दोस्तों आपकी क्या प्रतिक्रिया इसको लेकर, आप नीचे कमेंट बॉक्स में प्रयास जरूर बताइएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब, बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊँगा तो आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही।